माँ की आखिरी इच्छा। एक बार एक बूढ़ी माँ को उसके बेटे ने एक वृद्ध आश्रम में ले जाकर छोड़ा। इस माँ का ये वही इकलौता बेटा था जिसके लिए इस माँ ने जीवन भर संघर्ष किया। इस बेटे के लिए वो सब कुछ किया जो एक माँ कर को करना चाहिए या एक माँ कर सकती है, और आज भी अपने बेटे को किसी भी तरीके की परेशानी ना हो इसलिए आश्रम में रहने के लिए तैयार हो गई। वृद्ध आश्रम में रह रही माँ हमेशा अपने बेटे को याद करती, मगर बेटा केवल साल में एक बार उसको मिलने जाता या फिर फ़ोन पर बात कर लेता। कई साल बीत गए। वृद्ध आश्रम से बेटे को एक दिन फ़ोन आया। उन्होंने कहा, बेटा जल्दी से आश्रम आ जाओ, अपनी माँ से मिल लो, वो बहुत सीरियस हैं। बेटा जब अपनी बीमार माँ के पास पहुँचा तब वह आखिरी साँसें गिन रही थी। बेटे ने अपनी माँ से आखिरी इच्छा पूछे, माँ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ बताओ। माँ ने कहा, बेटा इस आश्रम में बहुत गर्मी और मच्छर बहुत ज़्यादा हैं। फ्रिज ना होने की वजह से यहाँ पर हम बूढ़ों को कई बार भूखे पेट ही सोना पड़ता है। तुम इसका इंतज़ाम करवा दो। किसी ने दिया हुआ खाना ख़राब होने से बचा पाते। इस आश्रम में एक दो फ्रिज भी खरीद कर दे देना। बेटे ने अपनी माँ की सारी बात सुनी और अपनी माँ से पूछा, आपने इतने साल यहाँ पर निकाल दिए पर आपने कभी भी यह बातें मुझसे नहीं कही, और जब आपके पास टाइम नहीं बचा है आप ये सब क्यों कह रही हैं? माँ ने बेटे को जवाब दिया, बेटा मैंने गर्मी, भूख और पीड़ा सहन कर ली, लेकिन मुझे पता है जब तेरे बच्चे तुझे यहाँ पर छोड़कर जाएंगे तो तू ये सब सहन नहीं कर पाएगा, इसीलिए तेरी सुविधा के लिए मैं तुझे यह सब लगाने के लिए कह रही हूँ। दोस्तों, माँ की ये आखिरी लाइनें किसी भी बेटा या बेटी की आंखें खोलने के लिए सक्षम है।